नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज आपके लिए लेकर आए राजस्थान बोर्ड कक्षा आठवीं का जो आपका हिंदी का पेपर होने वाला है, उसके लिए एक ऐसा पेपर लेकर आए हैं जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको दोस्तों कक्षा आठवीं के अंदर यहाँ पर हिंदी के पेपर में दोस्तों अच्छे नंबर लाने हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखना और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वह सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको कक्षा आठवीं के सभी विषय के पेपर यहाँ पर आपको मिल सके। ठीक है दोस्तों, तो ढाई घंटे का पेपर होने वाला है और अस्सी नंबर का यहाँ पर एग्ज़ाम आपका होने वाला है। ठीक है, कुछ इसके सामान्य निर्देश दे रखे हैं, आप इन्हें पढ़ सकते हैं। एंड दोस्तों पहला सवाल आपके आने वाला है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, सही विकल्प चुनकर आपको इसमें कोष्टक में इसके आंसर लिखने होंगे। तो दोस्तों देख लीजिए दोस्तों किस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में बन रहे हैं एंड उसकी क्या पॉसिबिलिटी है, क्या इसके आंसर होंगे, वो भी आप कमेंट करते रहना। पहला प्रश्न है, कवि ने वसंत को बताया। दोस्तों कवि ने वसंत को कैसा बताया है? तो देखिएगा कवि ने वसंत को बताया है मृदुल। क्या बताया है? मृदुल बताया है। तो ऐसे आप इसमें ऑप्शन बी भर सकते हैं जो कि हमारा आंसर करेक्ट होगा। क्या होगा? Option B is the correct answer to this question. ठीक है, चलिए दोस्तों पक्षी और बादल देते हैं, क्या देते हैं? प्रकृति की मनोरमता का संदेश, ईश्वर का संदेश, सम्मान करने का संदेश या फिर विश्व बंधुत्व का संदेश। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला हमारा क्वेश्चंस क्या कह रहा है, इस पर भी आप देखें। तीसरा क्वेश्चन है, लाख की चूड़ियाँ कहानी के लेखक को मामा के गांव जाने के चाव का क्या कारण था? तो दोस्तों ये कारण था बदलू से लाख की गोलियां मिलना। ठीक है, पहली बोलती फिल्म, दोस्तों बोलती फिल्म इंपॉर्टेंट है। पहली बोलती फिल्म के जो फिल्मकार थे, फिल्म बनाने वाले जो फिल्मकार कौन थे? तो वह थे दोस्तों यानी कि अर्देशिर ईरानी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। महिलाओं द्वारा साइकिल चलाना आरंभ किए जाने पर पुरुषों की क्या प्रतिक्रिया थी? तो उनकी प्रतिक्रिया थी कि जो पुरुष दोस्तों गंदी गंदी टिप्पणियां करने लगे थे। ऑप्शन सी। कबीर ईश्वर का सच्चा स्मरण किस में कराते हैं? तो मन को ईश्वर में लगाने से, माला फेरने में, कीर्तन करने में, जप करने में। तो वह सबसे लगाने है माला फेरने में, जो सॉरी इसका जो आंसर है दोस्तों मन को ईश्वर लगाने में। ठीक है, तो ये वाला आंसर नहीं होगा, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एंड ये जो है इसके नहीं होगा, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों दे रखा है। ठीक है, चलिए next question is on your screen. विवाह क्या हुआ, तुम तो ईद के चांद हो गए। तो इसका जो यानी कि ईद के चांद, इसका क्या मतलब होता है, इस मुहावरे का, इस ईडियम एंड फ्रेजेस का क्या अर्थ है? तो ईद का चांद होना का मतलब है बहुत समय बाद दिखाई देना। Option C is the correct answer. Doctor सदैव मरीज की सेवा करता है, रेखांकित का बहुवचन। देखो मरीज, मरीज का बहुवचन बताना है, तो बहुवचन क्या होता है दोस्तों, मतलब एक से अनेक, तो बहुवचन क्या होगा, मरीजों हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पर देखो ये टेबल में आपको आंसर लिखने होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस पेपर का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको गूगल ओपन करना है, ठीक है। गूगल पर सर्च करना है, गूगल ओपन करना है, मोबाइल के अंदर यहाँ पर सर्च करना है आर एन स्टडी मसाला। क्या सर्च करना दोस्तों? आर एन स्टडी मसाला गूगल पर सर्च करना है, आर एन स्टडी मसाला, ठीक है। जैसे ही आप आर एन स्टडी मसाला लिखोगे तो इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर मिलेगा आर एन स्टडी मसाला, ठीक है। आपको सिंपली इस लिंक पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप आर एन स्टडी मसाला लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको इस लिंक पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में नया पेज आपके सामने ओपन होके आ चुका है। दोस्तों ये जो आर एन स्टडी मसाला है, कक्षा आठवीं के सभी विषय के पेपर यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। फिर आपको नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर देखिएगा एक टेबल बना रही है दोस्तों RBSE बोर्ड एग्जाम 2023। इस लिंक पर आपको दोस्तों यहाँ पर देखिएगा कक्षा आठवीं पर इस पर क्लिक करना है। एंड इस पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने नए सब्जेक्ट ओपन हो जाएंगे, वहाँ से आप इस पेपर का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, ठीक है दोस्तों। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगला सवाल दोस्तों देखा है कि हरी हलधर की जोटी में हरि किसके लिए कहा गया है? तो हरि दोस्तों किसके लिए कहा गया है? तो आप इसका जो उत्तर लिखेंगे वह होगा श्री कृष्ण के लिए। किसके लिए कहा गया है? श्री कृष्ण के लिए कहा गया है। बस जिस प्रकार बच में पन प्रत्यय लगाने से बचपन बनता है, उसी प्रकार पन प्रत्यय लगाकर आप बनाएं। दोस्तों एक तो हो जाएगा लड़कपन, क्या हो जाएगा? लड़कपन आप लिख सकते हैं। एंड दूसरा आप कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं? कालापन कर सकते हैं, पीलापन कर सकते हैं, बहुत सारे जो है पन आप लगा सकते हैं। नेक्स्ट देर का दोस्तों दिए गए जो शब्द है उसका वाक्य में प्रयोग करना है। दोस्तों वाक्य में प्रयोग जैसे होली, तो आप लिख सकते हैं दोस्तों होली रंगों का त्यौहार है। और दिल्ली क्या है कि भारत की राजधानी दिल्ली है, हम कल दिल्ली जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से कोई भी सेंटेंस आप निर्माण कर सकते हैं। आदमियों के कपड़े पहनने के बारे में गवरैया और गवरे के क्या विचार थे? तो दोस्तों गवरैया के अनुसार दोस्तों क्या था कि जो कपड़े पहनने पर आदमी क्या होता है कि बहुत ही अच्छा लगता है, सुंदर लगता है, लेकिन जो गवरा होता है, गवरा मानता था कि कपड़े पहनने पर आदमी की खूबसूरती ढक जाती है। यानी गवरैया का मतलब था कि कपड़े पहनने पर अच्छा लगेगा, लेकिन जो गवरे है ना उसका मतलब है कि उसकी जो सुंदरता है, उसकी जो, जो, जो यानी खूबसूरती है वह ढक जाती है, समाप्त हो जाती है। इस तरीके से आपको लिखना था। नेक्स्ट था रेलवे स्टेशन पर अब भी क्या दृश्य दिखाई देते हैं? दोस्तों रेलवे स्टेशन पर क्या दिखते हैं, जो यात्री है उनकी भीड़ दिखाई देती है। कोई व्यक्ति जाना चाहता है, यानी कोई व्यक्ति यहाँ से जाना चाहता है रेलवे स्टेशन उसके लिए तैयार हुआ है, और कोई रेल से बाहर निकला है यानी वह अपने गंतव्य स्थान पर पहुंचना चाहता है। इस तरीके से वहाँ पर भीड़ दिखाई देती है। साइकिल चलाना पुडुकोट्टई की महिलाओं के लिए क्या महत्व रखता है?
तो साइकिल चलाना पुडुकोट्टई की जो महिलाएँ हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें जो पुरुषों पर निर्भर नहीं रहना पड़ता, ठीक है, इस पर डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ता, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन दे रखा दोस्तों, लघुत्तरात्मक है, हमें यातायात के नियमों का पालन, किन किन नियमों का पालन करना चाहिए। दोस्तों यातायात के बहुत सारे नियम हैं, उन्हें पालन करना, जैसे हमें क्या करना है कि हमें सदैव सड़क के बाईं ओर चलना चाहिए और पैदल चलने की दिशा में हमें जो है जेब्रा क्रॉसिंग का यूज़ करना चाहिए, ठीक है। सड़क के जो चिन्ह है, यातायात जो चिन्ह है, सिग्नल है, उसका यूज़ करना चाहिए, उसके, उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। उसके देख कर ही हमें सावधानी पूर्वक चलना चाहिए, हेलमेट पहनकर चलाना चाहिए हमें, ठीक है। और मोबाइल फ़ोन का यूज़ नहीं करना चाहिए जब हम गाड़ी या फिर कार चला रहे हैं। अगर आप कार चला रहे हैं तो सीट बेल्ट आपको अवश्य बांधना चाहिए, पहनना चाहिए, ठीक है। चलिए, कवि को ऐसा क्यों विश्वास है कि उसका अंत अभी नहीं होगा, ध्वनि कविता के आधार पर आपको लिखना है, ठीक है। निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द का प्रयोग करके एक एक वाक्य बनाना, जैसे अच्छी, झूठ, दिन और भाई। निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द, दोस्तों आपको विलोम शब्द पूछ सकता है, आपको इसका समानार्थी क्या पूछ सकता है, समानार्थी पूछ सकता है कि उसका समान बनाकर, या फिर आप किसी जो पर्यायवाची है ना, पर्यायवाची वाक्य से भी आपको इसके पूछा जा सकता है। तो अब ये जरूर नहीं कि विलोम भी आए तो कुछ भी आ सकता है, जो भी आता है ना वो कर सकते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों, ये जो पेपर मैं आपको बता रहा हूँ ये आपका मॉडल पेपर है, ठीक है, एक सैंपल पेपर है। ऐसा ना सोचे दोस्तों कि पूरा रियल पेपर है और यही पेपर एग्जाम में आएगा। ये आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से कुछ प्रश्न एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं, इसकी कोई गारंटी नहीं कि पूरा same to same real paper आए, ठीक है। ये आपकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं फिर बता रहा हूँ, इसलिए आप ठीक है ध्यान रखें कि पेपर यही आएगा, इसकी कोई ज़रूरी नहीं है, कोई गारंटी नहीं है। ये आपका एक मॉडल पेपर है, एक सैंपल पेपर है। अब देखो, अच्छा तो अच्छा का क्या, अच्छा का विपरीत क्या होगा, बुरा हो जाएगा, तो बुरे पर वाक्य बनाना है। झूठ का विपरीत क्या होता है, उल्टा होता है, सच बनाना है। दिन का दोस्तों रात हो जाएगा, और भाई का जो विपरीत क्या होगा, भाई की मतलब जो बहन हो जाएगा, तो बहन के बारे में आपको सेंटेंस निर्माण करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर सकते थे दोस्तों, ये 4 नंबर का होने वाला है। ये कठिन समय नहीं है, ये बताने के लिए कविता में कौन-कौन से तर्क प्रस्तुत किए गए हैं, तो ये इसके बारे में बताना है, तो तर्क बताना 4 नंबर का सवाल हो गया। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन है, टोपी बनवाने के लिए गौरैया किस किस के पास गई थी और टोपी बनाने तक एक कार्य को कितने लिखना है। देखो, गौरैया फा लेकर दुनिया के पास गई थी, फिर वहाँ से रुई को बंधवाया, फिर कोरे के पास चली गई, ठीक है, फिर वो बुनकर के पास चली गई, और अंत में दोस्तों दर्जी के पास गई थी, वहाँ से उन्होंने टोपी सिलवाई, ठीक है। यानी यहाँ पर सबसे अंत में किसके पास गई थी, दर्जी के पास गई थी, ठीक है। चलिए, साहसी लोगों का हमेशा समान होता है, बाज की मृत्यु के पश्चात लहरों ने उसे अंतिम विदाई कैसे दी। तो इस तरीके से बाज का शरीर दोस्तों लुढ़कर नदी में गिर गया था, फिर लहर ने उठकर उसके पंखों पर जमे खून को धो दिया था और थके मांदे, मांदे शरीर को शरीर फैन से ढक दिया था, सफ़ेद फैन से ढक दिया था और फिर अपनी गोद में समेट कर उसे अपने साथ सागर की ओर ले गई थी। अपने घर की सफाई के संबंध में समाधान सुझाना है, घर की सफाई किस तरीके से की जा सकती है उसके बारे में आपको हमें जो है प्रतिदिन दोस्तों कूड़ा कचरा यानी कि जो झाड़ू निकालना चाहिए और जो कूड़ा जो कचरा है ना उसको हमें कूड़ेदान में डालना चाहिए, डस्टबिन डालना चाहिए। तो इस तरीके से हमें जो है साफ सफाई रखनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों निबंधात्मक प्रश्न है एंड ये प्रश्न है सप्रसंग व्याख्या करनी। दोस्तों व्याख्या कैसे करनी है, आठ नंबर का सवाल होने वाला है। इसमें से दोस्तों आपको लिखना पड़ेगा, सबसे पहले लिखना पड़ेगा प्रसंग, क्या लिखना पड़ेगा, प्रसंग लिखना पड़ेगा और सबसे अंत में इसकी लिखनी पड़ेगी व्याख्या, क्या लिखनी पड़ेगी, व्याख्या। दो काम करने हैं, प्रसंग दोस्तों दो नंबर का होगा और व्याख्या जो है छः नंबर की होने वाली है। देखो ये अथवा में दे रखा है, दोनों में से एक करना। जैसे पुष्प पुष्प पे तंद्रालस लालसा खींच लूंगा मैं, अपने नवजीवन का अमृत सहर्ष सींच दूंगा मैं। ये दोस्तों पहले देखो प्रसंग में क्या लिखना है, प्रसंग में लिखना है कि ये जो आपका जो ये दे रखा है जो पद्यांश है वो कहाँ से लिए गए, कौन से चैप्टर से लिए गए और इसके कवि कौन है, और बाद में एक लाइन संक्षेप में लिखनी है। व्याख्या में क्या लिखना है कि पूरा डीपली इसका एक्सप्लेनेशन लिखनी है। सपोज कि दोस्तों ये जो सेंट ये जो आपके पद्यांश है आपको लिखना पड़ेगा कि प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारे पाठ्य पुस्तक वसंत से संकलित है, ठीक है, वसंत से संकलित है, जिसके कवि कौन है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला कवि है, ठीक है। और जो कविता है वो कौन सी कविता है, ये अपनी जो ध्वनि कविता से ली गई है। इस तरीके से आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। फिर इसकी व्याख्या करनी पड़ेगी, यानी कि इसका संपूर्ण व्याख्या करनी पड़ेगी। क्लियर है? चलिए तो ये आपका आठ नंबर का हो गया, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, यहाँ पर आपको दे रखा है गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्नों के आंसर करने। जैसे कपड़े पहन लेने के बाद आदमी की कुदरती खूबसूरती ढक जाती है, ये सारे दे रखे हैं, ये आप कर लेना, आसान तरीके से होने वाला है। और विपरीत आपको गद्यांश से ढूंढ कर लिखना, जैसे बुरा, बुरा का विपरीत क्या इसमें बताया गया है, तो बुरा का विपरीत क्या बताया गया है दोस्तों, बुरा का विपरीत बताया गया है अच्छा, तो अच्छा लिख देना, ठीक है। फिर बदसूरती का क्या हो जाएगा, खूबसूरती हो जाएगा। सिंपल सवाल है, आसान तरीके से कर सकते हैं। नेक्स्ट है, आप अपने अप, आप अपने को अपने आप को मयंक चौहान मानकर अपने छोटे भाई को पूरे लड़कों से दूर रहकर अपनी पढ़ाई पर ध्यान देने के लिए क्या लिखना है, पत्र लिखना है। और ये यहाँ पर आने वाला संवाद, दोनों में से अथवा में दे रखा आठ नंबर का, दोनों में से एक करना है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन है कि किसी एक विषय पर निबंध लिखो। देखो जल संरक्षण, स्वच्छ भारत, स्वच्छ स्वच्छ भारत, स्वस्थ भारत, राजस्थान के लोकगीत या फिर दीपावली का त्यौहार, ये आपका निबंध लिखना है, आठ नंबर का आने वाला है। दोस्तों जब भी आप निबंध लिखते हो तो एक चीज़ आपको निबंध में क्या ध्यान रखनी है कि निबंध में क्या लिखना है, पहली बात तो पॉइंट बना के लिखना है। पॉइंट कैसे बनाना है, तो पॉइंट बनाते हो दोस्तों जब भी आप, तो पहला पॉइंट आपको लिखना पड़ेगा हमेशा प्रस्तावना। किसका लिखना है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप लिखें उसकी प्रस्तावना। क्या लिखें दोस्तों, प्रस्तावना लिखें।
ठीक है, पहला पॉइंट बनाए प्रस्तावना का। आप प्रस्तावना की जगह दोस्तों भूमिका भी लिख सकते हो, इसमें कोई जरूर नहीं कि प्रस्तावना लिखो, ठीक है। और बीच में दो तीन पॉइंट ऐड कर देना। सबसे अंत में जो अंत वाला जो होता है ना, अंत में क्या लिखना है, इसका उपसंहार लिखना। क्या लिखना, उपसंहार लिखना। तो ये उपसंहार लिखोगे तो यहाँ से दो पॉइंट तो फिक्स ध्यान रखने, चाहे कैसा भी निबंध आ जाए, किसी भी टाइप का निबंध रहे, तो पहले लिखना पड़ेगा प्रस्तावना और सबसे अंत में इसका उपसंहार लिखे। इसमें प्रस्तावना में क्या है, इसके बारे में लिख देना और उपसंहार के बारे में मतलब ये जो जैसे राजस्थान जो स्वच्छ भारत है इसके बारे में कुछ मेन मेन लाइन लिख देनी है और बीच में दोस्तों क्या लिखने हैं, दो तीन पॉइंट आपको और बनाने हैं, ठीक है। चलिए, मतलब कहने का मतलब है कि पहला लिखें और ये सबसे अंत वाला ये लिखें, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों ये रहने वाला है आपका राजस्थान बोर्ड कक्षा आठवीं का एक, कक्षा आठवीं का क्या था दोस्तों, एक मॉडल पेपर, ठीक है। और it's only a model test paper दोस्तों, क्या था, ओनली एक मॉडल पेपर है। ऐसा ना सोचो दोस्तों कि रियल पेपर है, ठीक है। फिर बता रहा हूँ, अब देखो मैं आपको बता रहा हूँ, देखो हम तीन चार मॉडल पेपर से प्रैक्टिस करेंगे। क्या करेंगे, तीन चार मॉडल पेपर से प्रैक्टिस, ठीक है। और उन्हीं तीन चार मॉडल पेपर में से सवाल आने वाले हैं। ऐसा ना सोचे दोस्तों एक पेपर देख लिया फिर आप कहेंगे पेपर आएगा नहीं। अरे आपको हमारे कम से कम तीन चार पेपर देखने पड़ेंगे तब जाकर आपके सवाल एग्जाम में फंसने वाले हैं, ठीक है। क्लियर है? तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना। तो फिर मिलेंगे सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।